चलिए देखते हैं कोश्चन पूरा विज्वल है ठीक है जलो ठीक है आपके बुक का कोश्चन है इसमें एक न्यूपॉइंट सीखेंगे हैं जैसे अगर मैं बताओं कोश्चन स्टार्टिंग से क्या-क्या है आपका तो देखो यह वाला कोश्चन तो हम डेन कर जूक है ठीक है जिन बच्चों को समझ नहीं आता पूछ सकते हों यह कोश्चन भी आपका होमवक रहेगा सिंपल है और कुछ नहीं है इसके अंदर बस यहां पर एक यह पॉइंट है अगर आप पूर नहीं समझ में आएगा तो मैं बता दूँगा इसके अंदर प्रीपेड वाला पोर् यहने काम जो कि अपको दिक्कत हो एक यह कोश्चन है इसके अंदर एक यह बगायदा हाइलाइट किया हुआ है तो इस वाले पॉइंट्स के लिए सिर्फ में इस कोश्चन को करा रहा है स्टार्टिंग में क्या कहता है पढ़ लेता है कि गरीमा स्टूर है डेली ओपरेट retail branch तो यह डेली एक retail branch at chanai. यानि जो डेली है और एक chanai, चन ने इसका branch है जिसके accounting करनी है मैं, the head office make all purchases and branch charge cost plus 50 percent, जो actual है यह cost के उपर 50 परसंट जोड के भीचता है, इसका मतलब जो sales पे होगा, that is होगा one by थ्री ठीक है कैसे होगा थ्री अगर कॉस्ट पे 50% होता है तो आता है 33.3333% जो कि इकुल टू होता है वन भाइ ठी नहीं तो आप 133 परसंट भी कर सकते हैं अगर आप चाहें तो किसी चीज का निकालने के लिए ठीक है आगे देखते हैं ब्रांच चार्ज कॉस्ट प्लस ऑल दा कैस रिसीव ब्रांच रेमेटी टू डेली हो जाता है ब्रांच इंप्रेश अकाउंट विच रियंबर्स बाइए एक इंप्रेश पैटी कैस्ट बूक होता है इंप्रेश जहां पर भी सब्सक्राइब और यहां पर तो खैर पैटी एक्समेंस नहीं दे रखा अगर इंप्रेश राजाए तो इसका मतलब जितना हमारा ओपनिंग में पैट ब्रांच कीप सेल्स लेजर सब बना रहे हैं एंड एसेंटियल सबसीडरी बुक भी बनाये जा रहे हैं बट अधरवाइस अल ब्रांच ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड डेली ठीक है सटाउक इड् सैलिंग प्राइस जो लास्ट इडूर्ट में हैं यह हमारा ओपनिंग इस टॉक और यह उपनिंग अप्रप्र विदे ससनी я क्या मैंने कॉपि कर लिए चैक है तो यह बन गया मेरा एक काउंथो हूझ के अंदर हम यहांप लिख लेते हैं to 2 वैलेंस, बैलेंस-बीडी को टे कहां कैतना अमाउंट दे रखा है हमारे डेंडर का ओपनिंग बैलेंस चारहजार और इस टॉक का बैलेंस हम प्रांच अस्टॉक में डाले देंगे डेट इस 2 बैलेंस-बी-डी कि इस बात को लेके मतलब कई बार डेट भी ध्यान देना अब हमारा काम चल रहा है एक जनवरी और 31 यह नहीं है क्योंकि डेप्रिशेशन लगाने में बड़ा काम आता है कई आपको यह ध्यान रखना है क्योंकि यह जनवरी से दिसंबर वाला फॉलो कर रहा है ठीक है क्या कहता है गुड्स रिसीव सेलिंग प्राइस पे 15,000 तो गुड्स हो गया हमारा यहां पर आ जाएगा गुड्स सेंट 15,000 इसके बाद क्या कहता है कैस सेल्स तो बाई साइड माएगा कैस सेल्स अमाउंट क्या है 60,900 इसके बाद क्या है हमारा गुड्स रिटन है ठीक है नहीं गुड्स रिटन टू डेली यानि आपका जो नॉर्मल रिटन है कितने रुपए है 300 ठीक है इसके बाद क्रेडिट सेल्स है वो भी यहां जाएगा कितने है 6300 ठीक है अब यह क्या कहता है हमारा एक लाइन और रिडेक्शन अलाउंस सेलिंग प्राइस कहता है अलाउंस है जो कि हमने सेलिंग प्राइस से रिडियूस कर दिया अब दो चीजे हैं देखना समझना इन चीजों को जैसे मान लो हम अगर स्टॉक अकाउंट बनाते हैं जैसे हम एक स्टॉक अकाउंट बनाते हैं कि यह हमें एक एग्जामपल ले रहा हूं है एक मैं बना के चल रहाूं इस्टॉक का सुरॉख अगांट जो हो प्लस इधर से होता है और माइनस इधर से होता है तो माइनस होने का रीजन क्या है कितने रीजन हो सकते है माइनस होने का अगर आपने सेल्स कर दिया तो माइनस हो जाएगा ठीक है और अगर आपने सेल्स के साथ अगर आपका कोई गुट्स खराब हो गया गुट्स डेमेज हो गया यानि लॉस हो गया goods का किसी भी reason से तो भी धर आ जायेगा और अगर किसी reason से बढ़ता है good cent आ गया हमारे पास goods receive कर लिया तो बढ़ जायेगा यहीं रहते हैं लेखिन मैं अगर किसी वेक्ती को मान लेते कि मेरा एक जो हजार रुपे का मेरे पास समान था ठीक है हम स्टॉक अकाउंट बना रहें ना कि profit and loss और मैंने किसी वेक्ति को ये समान सस्ते में बेच दिया और मैं यहाँ पर दिखा दूँ कि भईया मैंने 800 का बेच है यही हजार वाला समान नौर्मली हजार वाला समान अगर मैं 1500 रुपे का बेचता हूँ तो हमारा फाइदा नुकसान होता है चुकि ये भी selling price पे है तो ये वाला समान तो सर 1000 का ही बेचना चाहिए था फिर हम इसका loading निकालके इधर कर देते हैं जिससे वो compensate हो जाता है लेकिन आपने इसको already 800 पे बेच दिया है यानि 200 रुपे का नुकस दे रखा है आपने क्या दे रखा है डिसकाउंट दे रखा है ऐसे situation में तो आपको always यहाँ पे loss होगा चीक है न तो हमें क्या करना है कि आपके पास से जो भी goods गया है दिसकाउंट उस डिसकाउंट के नाम से आपको 2000 रुपे यहाँ दिखाना ही 200 रुपे यहाँ दिखाना पड़ेगा क्योंकि यहां पे आप sales return माइनस करके दिखा सकते हो लेकिन discount माइनस करके sales कभी भी नहीं लोगे ऐसा क्यों ताकि फिर हमें actual पता नहीं चलेगा कि हमारे पास closing stock क्यों है क्योंकि हमने तो सब पर loading निकाल के रख दिया है तो कभी भी आपका कोई भी sales दे दे जिसमें से already discount माइनस हो या allowances के नाम से माइनस हो तो उस allowances या discount को आपको यहां भी दिखाना पड़ेगा और इसे आपको P&L में भी दिखाना पड़ेगा एक ऐसे ही question allowances के नाम से आया था ठीक है अगर already अगर इसमें माइनस नहीं होता तो सिर्फ P&L में दिखा और कहीं नहीं जाएगा हमें दिखाने की जूरत नहीं है अगर कोई sales की कोई चीज़े अगर sales return माइनस है तो कोई फ कर देता है तो सेम इसी तरीके से देखा जाए तो यहां पर अलाउंस है तो अलाउंस कहता है already जो है हमने authorized reductions selling price of goods already reduction कर रखा है तो भाया इसको हमें क्या करना पड़ेगा दिखाना पड़ेगा यहां और इसको हम P&L में भीज़ देंगे profit and loss और जो हमने reduction किया हुए आप reduction ड बना रहा हूं मैं और यही entry मैं यहां डाल देता हूं तू किसके नाम से आपका branch stock के नाम से और 150 bracket में लिखना चाहते हो तो यह लिख सकते हो अलाउंस इस ब्रैकेट में लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो ताकि पता चल जाए examiner को ठीक है इसका यह कानी बस दो ही entry हो नहीं है इसकी ठीक है आगे कहता है cash receive from debtor वो यहां जाएगा by cash receive cash receive कितने रुपए का cash receive है 4800 तो 4800 यहां आगे क्या कहता है इसको debtor return off as irrecoverable debtor को हमने write off कर दिया जो कि नहीं मिलेगा मतलब betdates है यह तो भाई साब betdates दो जगह जाएगा एक तो यहां भी जाएगा betdates कितने रुपए हैं 200 और दूसरा पी एंडल में भी जाएगा betdates कितने रुपए दो अब आगे कहता है cash discount है तो भाई यहां भी जाएगा discount कितने एक पचास और एक यहां भी जाएगा डिस्काउंट एक सो पचास ठीक है यहां तक हमने कर लिया इसके बाद क्या कहता है a consignment of goods dispatched to the branch मतलब कहने का मतलब है दिल्ली ने एक goods भीज रहा है किसको इसके नहीं को dispatch किया 28 December 20 में जो कि भाई 31 December तक पहुंच जाना चाहिए क्योंकि 31 December तक ही accounting है हमारी लेकिन वह समान अभी 5 January यानि next year भी लग चुका है लेकिन अभी तक receive नहीं हुआ 180 और यह समान जो stock आपको closing बताया जा रहा है इसके अंदर जुड़ा हुआ भी नहीं है तो इसका मतलब सर यह रास्ते में है लेकिन भेजा गया इसी साल के अंदर अगले साल में count नहीं करेंगे तो हम जो closing stock दिखाएंगे वो buy side में दिखाएंगे एक तो normal closing stock हो जाएगा जो कि हमारे पास है normal लिख देता हूँ that is question खुद कह रहा है 7-2 और 8 goods in transit कितने रुपे हैं 180 ठीक है सर कहता है Consigned Goods Dispatch 28 December को पर यहां तक देखेंगे कोई दिक्कत समझ मैं अब मुद्दे की बात है सर क्या good send जो किया गया क्योंकि आप इधर दिखा देंगे तो इधर दिखाओ कि तभी तो वह चीज़े पराबर होगी तो जो good send किया गया क्या यह 180 इसमें जुड़ा हुआ था कि नहीं था यह देखना पड़ेगा अगर 180 में यह क्योंकि आया है ना हमारे पास goods in transit एक सब्सक्राइब पहले यह बात खुछ समझी है ठीक है आगे कहता है दा एक्सपेंस रिलेटिंग तो दा ब्रांच फॉर दा इयर एंडिड जो था हमारा अठारा सो रुपए अब क्या expense से भगवान जाने हमें तो बस यह लिखना है टू expense और यह अठारा सो पुट कर देखें अब देखें कोई सा चीज मिलता है यहां पर कहता है कि एनी स्टॉक अनकाउंटेड जो की नहीं मिले पता ना चल पाए उसको आपको क्या मानना है नॉर्मल वेस्टेज ठीक है तो यहां पर कुछ ना कुछ निकलेगा आपका स्टॉक में इसका मतलब या तो बराबर आ जाएगा या तो कुछ निकल जाएगा तो सबसे पहले हम लोडिंग वगरे तो कर लेंगे पहले स्टॉक अकाउंट का टोटल कर लो कि इतना रहे है इसका कि एक केस और इधर एक केस एक सबस्सक्राइब अगर डिफरेंस आएगा तो सौटेज और नॉर्मल लॉस कर देंगे या फिर मैच हो जाएगा एक किस एक सो बीस आ रहा है सई से टूटल करना एक बार देखो क्या रहा है डिफरेंस दिखाने भूक देखो कि नॉर्मल निकल लेगा ज़िए कि क्या निकल रहा है माइनस किस साथ रुपय का रहा है कि जिसको हम कूट करते हैं पाय है पाया को थे वह जब सकते हैं कि में अब हम लोडिंग की बात करते हैं इस्टाउक रिजर्व तू स्टॉक रिजर्व किस पे सर यह आएगा हमारा टू वाला आएगा किस पर आएगा कि अधर क्लोजिंग का और किसका आएगा टू रिटन और टू में क्या आजाएगा नॉर्मल और तो कुछ है नि तो 1 x 3 निकालना है तो 1 x 3 72 प्लस 180 divided by 3 यागा 2490 कि रिटन की बात करें तो 300 divided 100 आगया यह नॉर्मल की बात करें तो पूरा ही आएगा अब 5 स्टाउक रिजर्व होपनिंग स्टाउक वाइस को स्टॉक रिजर्व गुट सेंट एक सोसी ले लिए आपने वाइस टॉक रिजर्व कि ट्रांजिट कि साथ और कोई रह गया बस ठीक है सेल्स रिटन वगर नहीं था नहीं तो मैं यहां दिखा देता है यहां पर ठीक है तो यह आगे हमारा साथ हजार कि साथ यहां पर आजाएगा ग्रॉस प्रॉफिट यह फिर सर प्लस लिख देते हैं ग्रॉस प्रॉफिट लिख देते हैं कितने 264 यह बाइज साइड में आ जाएगा वाइज प्रॉफिट 26 क्या कह रहे हैं चालिस नहीं आ रहा है क्या तो अब ने टोटल वोटल गलत करके बता दिया मेरे को नहीं माइनस है आ गलत ही बता है वह यह चार्ट वालिस उद्स आ रहा है यह कैसे करके गलत बता है पर जो वाले सो दस यह चो वाले सो दस आएगा अब टू निट प्रॉफिट अच्वाइनस एक सो पचास क्या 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 एक सो दस इससे चेक कर लिजिए रहे हैं ठीक है तो इसमें में पॉइंट इस सवाल को क्यूंकि हर एक सवाल में देखो ब्रांच हो होता है ना अब पाइनल अकाउंट पे तो यह हर वार इसमेंट इसमें जितना कराना था करा दिया बस एक आध पॉइंट लेंग्वेच का है ठीक है ना वह आपने देखना है बस चलिए यह हो गया इसके बाद आप इसको भी होंबग में र लगा है और डी वीडियो पड़ा हुआ है लेकिन फिर में एक बर दुबार करा दो इसका वीडियो बनाया रख लेकिन फिर एक बार कर लेंगे ठीक है इसके बाद देखा जाए यह भी होंबग में रखिये आप यह भी होंबग ऐसा कुछ नहीं है कि आपको दिक्कत आएग गुड्स पर्चेश लोगाल है मैं करा दूँर लोगल परचेस एक छोटा सा ट्रांजेक्शन यह भी होमबग में रह यह नहीं करना है यह रिपीड खुश्चन है ठीक है इससे क्रॉस लगा दीजे इ Assembly सद्रा कुश्चन ढूबार किото हो गया रिघ बल्कि मुझे लग रहा है कि यह मैंने अभी तो नहीं किया एक सो पचास डेटर और्थराइज रिडेक्शन 15,000 मेरे को तो लग रहा है अभी अभी किया है है कि क्या नहीं है नहीं करना भाई यह कर दिया अपको बहुत टाइम लग रहा है जज करने में देखो सब कुस तो सेम है तो यह भी करना नहीं है यह तो कर लिए अभी अभी किया एक जैस्ट्रेस को कोश्चन पता नहीं कि रिपीट कर देबस यह 2017 में आया हुआ है तीस कोश्चन वह जर्नल एंट्री बेस है तो उसको देखेंगे यह जर्नल एंट्री बाकि आगे जर्नल एंट्री है ठीक है तो यह चैप्टर मानके चलो एक दो दिन में जैसे भी खतम कर देते हैं बचेगा निए इसके बाद हमारा जो में है ना स्टार्ट करना डिपार् तो एक बाद नोट करना है आपको ना आपने करतो रखा है तो उसमें कर्रेक्शन लगा लो क्या है